तो GATE 2024 में क्या-क्या Important Topics हैं, किससे सवाल पूछे जा सकते हैं और एग्जाम के रिलेटेड इसकी क्या इंपॉर्टेंस कि साहब ये 2 से 4 नंबर लाने के लिए आपको कितने घंटे मेहनत करनी पड़ेगी, कितने घंटे पढ़ना पड़ेगा। तो साहब बार चार्ट बहुत ही हॉट फेवरेट टॉपिक रहता है, तो अगर हम केवल बार चार्ट ही पढ़ लेते हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर में तो हमारा काम चल जाता है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट मेरे लिए टॉपिक रहता है वो रहता है डमी। हेलो एवरीवन, मैं अंकित शर्मा आप सबका स्वागत करता हूं GATE Wallah में। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि कंस्ट्रक्शन प्लानिंग मैनेजमेंट, जिसे हम जनरली CPM के नाम से जानते हैं, तो GATE 2024 में क्या-क्या Important Topics हैं, किससे सवाल पूछे जा सकते हैं और एग्जाम के रिलेटेड इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अगर बात करी जाए एग्जाम में इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, तो साहब ये 2 से 4 नंबर का पूछा जाता है, राइट। अब अगर आप कहेंगे कि सर 2 से 4 नंबर तो बहुत ही कम है GATE के रिलेटिव, नहीं, ऐसा नहीं है। मैं आपको अदर साइड ऑफ कॉइन दिखाना चाहता हूं यहां पे। तो एक चीज ये देखिए कि साहब ये 2 से 4 नंबर लाने के लिए आपको कितने घंटे मेहनत करनी पड़ेगी, कितने घंटे पढ़ना पड़ेगा। तो अगर मैं बात करूं उस केस में तो 15 टू 20 आवर्स मैक्सिमम आपको पढ़ना पड़ेगा। और इस सब्जेक्ट को अगर आप एक दो बार भी रिवाइज कर लेते हो तो ये आपके दिल में घर कर जाएगा, दिमाग में बैठ जाएगा। एग्जाम में इस सब्जेक्ट को रिप्रोड्यूस करना बहुत ही सरल होगा, आसान होगा। और अगर मैं कहूं तो अतिशयोक्ति नहीं होगी, कोई मैं बढ़ा चढ़ा के बात नहीं कर रहा हूं कि साहब पूरे पक्के नंबर हैं, क्योंकि बहुत टफ सवाल इससे नहीं बनते हैं। पूरा सब्जेक्ट कॉमन सेंस पे बेस्ड है, कंसेप्चुअल सब्जेक्ट है, कोई चीज याद करना नहीं है, बहुत लॉजिकल चीजें हैं इस सब्जेक्ट में, तो बहुत ही आसान सब्जेक्ट है, राइट। तो 2 से 4 नंबर मात्र आप 15 से 20 घंटे पढ़ के और एक दो बार रिवीजन करके ला सकते हो बड़ी ईमानदारी से। तो बहुत कम इनपुट में बहुत अच्छा आउटपुट आपको मिल रहा है, तो 2 से 4 नंबर आपके फिक्स हो जाते हैं यहाँ। अब अगर हम टॉपिक्स की बात करें तो चैप्टर 1 मेरा हो जाता है project management, right. Chapter 1 मेरा हो गया project management. अब project management में बहुत सारी चीजें हैं, प्रोजेक्ट की डेफिनेशन है, project management है, एलिमेंट्स ऑफ project management है, फिर मेथड्स ऑफ scheduling है, जिसमें अगर मैं बात करूं तो सबसे दो Important Topic मेरे फेवरेट रहते हैं, वो रहता है बार चार्ट और दूसरा हो गया माइलस्टोन चार्ट।
राइट। तो अगर बात करी जाए, देखा जाए प्रीवियस एग्जाम्स के ट्रेंड्स को देखा जाए, केवल गेट को नहीं अदर एग्जाम्स के ट्रेंड को भी देखा जाए, तो साहब बार चार्ट बहुत ही हॉट फेवरेट टॉपिक रहता है। तो अगर हम केवल बार चार्ट ही पढ़ लेते हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर में तो हमारा काम चल जाता है। फिर दूसरा चैप्टर हो गया है मेरा fundamentals of network diagram, to be specific diagram. देखिए अगर ये चैप्टर पढ़ते हो आप, ये चैप्टर टू हो गया मेरा फंडामेंटल्स ऑफ नेटवर्क डायग्राम, ये चैप्टर वन हो गया, राइट। अब ये चैप्टर अगर पढ़ते हो आप किसी भी केस में इस चैप्टर को स्किप नहीं कर सकते, क्योंकि आगे के जो चैप्टर्स हैं सबके लिए बेसिस फंडामेंटल्स यही बनाएगा कि नेटवर्क डायग्राम कैसे बनता है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट मेरे लिए टॉपिक रहता है वो रहता है डमी, और स्टूडेंट्स को सबसे ज्यादा दिक्कत इसी टॉपिक में होती है। और दूसरा जो सेकेंड इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है यहां पे मेरे लिए वो रहता है fundament, network rules, network rules, right. ये दोनों टॉपिक से ही जनरली हमारे सवाल आते हैं कि आपसे नेटवर्क डायग्राम बनवा लिया गया, उसमें डमी पूछ लिया गया और क्या उनके रूल्स हैं। और अगर मैं तीसरे चैप्टर की बात करूं, मात्र पांच ही चैप्टर है, राइट। तीसरा चैप्टर है मेरा पर्ट। पर्ट का मतलब होता है प्रोजेक्ट या प्रोग्राम कह लो, इवैल्यूएशन रिव्यू टेक्निक। यूएस में जब पोलैरिस मिसाइल का डेवलपमेंट हो रहा था 1950 के आसपास, तब इस मेथोडोलॉजी को इजाद किया गया था और उसके बाद आज तक रिसर्च एंड डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट की planning, scheduling and monitoring controlling के लिए इसे यूज किया जाता है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट हमारे पास जो टॉपिक्स रहते हैं वो रहते हैं time estimates, time estimates, right. फिर अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक जो रहता है वो मेरे लिए स्लैक रहता है। और इसके बाद एक तीसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है जो रहता है probability of project completion time, कि आपको कोई project completion टाइम दे दिया, उसके अंदर प्रोजेक्ट के खत्म होने की क्या प्रोबेबिलिटी रहती है। तो ये तीन टॉपिक मेरे लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और इससे बहुत सवाल आता है, राइट। एक सबसे फेमस सवाल ये रहता है कि पर्ट एनालिसिस में एक्टिविटीज कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन फॉलो करते हैं, और दूसरा सवाल ये रहता है कि पर्ट एनालिसिस में project completion टाइम कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन फॉलो रहता है। ये सवाल आपको हर साल किसी ना किसी एग्जाम में मिल ही जाता है, राइट। अब अगर हम चौथे चैप्टर की बात करें तो चौथा चैप्टर हो गया मेरा साहब CPM, जिसे हम कहते हैं critical path method. Construction planning management मेरा सब्जेक्ट है जिसमें CPM critical path method ये मेरा एक चैप्टर है। इसमें अगर मैं बात करूं तो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो रहता है मेरा वो रह जाता है फ्लोट और पर्ट और CPM के बीच का डिफरेंस, राइट। फिर आपका critical path, critical path चाहे पर्ट में जोड़ लो चाहे यहां जोड़ लो, critical path बात एक ही है, राइट। ये हो गया। इसके बाद अगला जो हमारा चैप्टर हो गया है last chapter crashing, right, crashing. अब इसमें हमसे ये पूछ लेते हैं व्हाट इज ऑप्टिमम ड्यूरेशन, कैसे निकालते हैं ड्यूरेशन। और अगला पॉइंट जो पूछ लेते हैं direct cost and indirect cost, इसके बीच का रिलेशनशिप हमारा क्या रहता है। फिर आपसे क्रैशिंग का सवाल पूछ लिया जाता है, आपको एक सवाल दे दिया जाएगा जिसे बोला जाएगा कि साहब इसे क्रैश करो। बहुत हॉट फेवरेट टॉपिक रहता है, बहुत अच्छा टॉपिक रहता है, मतलब अगर सबसे टफ सवाल अगर गेट को बनाना है तो साहब इसी टॉपिक से बना सकते हैं। इससे ज्यादा इस सब्जेक्ट में और कुछ भी नहीं है। तो यहां पे साहब हमारा सब्जेक्ट खत्म हो जाता है, जिसके साथ मैं आपका वीडियो भी खत्म करूंगा। आई होप ये शॉर्ट वीडियो में आपको काफी अच्छी इंफॉर्मेशन मिल गई होगी। So guys, best of luck for your exam.